शेलाट एवियेशन एन होटल मेनेजमेंट इंसिटूट ए एक व्यावसाइक तालीम संस्था छे चेत दस बार पास फेल तैम मझ कॉलेद ना विद्यार्थियोंने इंटर्णशिप अने जोब प्लेस्मेंट नी तक पूरी पाड़े छे 2004 मा तेनी सुरुवाद थै त्यार्थी सेलाट एरलाइन एरपोर्ट स्टार होटेल्स अने गुजराट ट्यूरिजम प्रोजेक्ट जीवा के रण उस्सव अने स्टेची ओफ युनिटी टेंट सिटी मा विद्यार्थियोंना प्लेस्मेंट माटे सकत मेहनत करी रही छे सेलाट ना विद्यार्थियों IRCTC हेठल भारत नी टोशनी हाई स्पीड ट्रेनों तेजस एक्सप्रेस अने वंधि भारत माटे पन काम करी रही छे आजे सेलाट से लगभग तमाम भारती एललाइन्स मा अने इंटरनेशनल मा पन जोब प्लेस्मेंट प्रदान करी छे एरपोर्ट ग्राउंड हैंडलिंग सेवाओ चेम के एरपोर्ट ग्राहक सेवाओ अने एरपोर्ट सुरक्षा माटे घणा विद्यार्थियों नी भरती करवा मा आवी छे एरलाइन्स एरपोर्ट औने होटल उध्योग उप्रांत सेलाट्स अन्य उध्योगनी तालिम माटे पन सक्रियरी ते काम करी रही छे चैम के जोब प्लैस्मेंट नी खातरी साथ हे फैसन, इवेंट, ब्यूटी, नर्सिंग, पेरा मेडिकल सेलाट पासे विध्यार्थियों माटे लायू ट्रेनिंग एक्सपोजर माटे तन क्लासरूम इंफ्रास्रक्चर छे एटलुद नही सेलाटे अमिरात एरलाइन्स माँ ट्रेनर धरावती एक मातर संस्था छे तेना तमाम ट्रेनर्स पासे व्यापक तालिमनों अनुभाव छे सेलाट नो मुख्या उद्देश विध्यार्थियों आने तेना माता पिताने अब्यासक्रमनी पसंगी अंगे योग्या मार्दक्सन आपपानों छे जेते विद्यार्थियों ने अभ्यास क्रम मा एक वर्ष नी अंदर भरती करी सकाई सेलार सतत तेनी सेश्ट ताली माप्पा माटे प्रति बंद छे सोनेल पाटिल साथे समय मिडिया नियोस सूरत मारो नाम डोक्टर जाई भुवा छे आजे जे एवियेशन इंडेस्ट्रीस माटे एक सरस कार्योखरम कॉनक्लेव नुँ आयोजन करवा मा आविए दू जेना अस्तक आ विस्तार नी तेमाज समग्र सूरत विस्तार नी घनी बिदी साला होगा ने कवर करवा मा आविए थी जे मना मेनेजमेंट स्टाप प्रिंसिपाल तेमाज जे वहिवटी स्टाप होई दरेकने आमंतरीत करवा मा आविया था अने खुब सारो यह प्रोग्राम अतो जेमा लोको सुधी जे बेजिक माहीती पोच वी जोई है जे वी रितना के 10 ने 12 धोरण पछी लोको 6 महिना नी ट्रेनिंग पछी साराईवा पगार धोरण पर साराईवा प्लेसमेंट आने सारी पोजिशन मेलवी सके एना ए बाबते विस्तरूत मा माहीती जे पंचाल साहिब जे सेल्टास इंस्टिट्यूट ना जे ओलना छे जे बदल तमाम साड़ा कोलेज वती खासकरीने प्रशात वाडीले तेमच पंचाल साहिब नों कुपकुप आभरमानी से जे बारत अमारो ना ममता लेलिया चे मुह एमपी लेलिया स्कूल ने ट्रश्टी चू आजे अमने आ संस्था जे बोलाएवा चे ने अमारू संदमान केरू चे खरेखार कूबच सरस्थे कानके अमारा स्कूमा घणा बदा स्टुडेंटों चे एले आ टाइप नो जे इन्फर्मेशन चे आजे अमें कुद त्रश्टी तरीके भी आवी ने आजे में लाइव जोयुछे एले अमें अमारा स्टुडेंट ने पन केसू के खरेखार आ संस्था एक बहुत सारू कारे करे रही चे और जे बदा स्टुडेंटों चे आजे आ कारेकरम नो आजेंट करवा माई उचे खरेखर हूं दन्यवाद मानूचू के आ संस्था खरेखर वो फाइन चे एंक्यू सो मच कि अमने यादे इन्वाइट करवा माएवा चे थैंक्यू मेरा नाम हितेन पंचाल है मैं फाउंडर हूँ शेल्टाज एविशन हॉस्पिटालिटी इन ट्रावल मेनेजमेन इस्टिटूट का हमने ये फर्स्ट टाइम सूरत में एजुकेशन कॉंक्लेव ऑर्गिनाइज की है जिसका में परपस था कि जितने भी टीचर्स है में दिलवाना एक छोटी सी ट्रेनिंग के बाद ताकि उनको बहुत जादा पैसा करचाना करना पड़े कहीं पे बहुत जादा लंबे करियर के लिए वेट न करना पड़े हम इतनी फास्ट ट्रेक जो अपर्शनी प्रोवाइट कर रहे हैं अभी सूरत में वह अवेर्नेस जो है अगर जब तक प्रिंसिपल्स ट्रस्टीज और पीचर्स नहीं समझ पाएंगे तब तक वो आगे डिलिवर नहीं कर पाएंगे तो यह ऐसे लोग है जो डिरेकली स्टुडेंट्स के कांटेक्ट में रहते डे टू डे लाइफ में तो इस हमारा में उद्श है कि अगर उनकी अवेर्नेस पढ़ाएंगे तो आगे जाके स्टुडेंट्स की अवेर्नेस बढ़ेगी और जो जिस तरिके की रिकौर्मेंट अभी बढ़ रही है हमारे देश में एरलाइन्स एरपोर्ट्स और होटल उद्योक के अंदर जैसे प्रोफेशनल्स की रिकौर्मेंट तो ये एक उद्देश्य के साथ हमने ये conclave organize की है ताकि जो चीज लोगों तक पहुंचने में देरी लगती है वो इस conclave पे द्वारा जल्ली से जल्ली पहुंच पाए और बहुत सारे बच्चे जो है गलत करियर का सिलेक्शन न कर ले गलत जगा पैसा न इन्वेस कर ले और ऐ मेन objective था हमारा ये चीज को आगे लेके जाना स्कूलों के साथ जुड़ना ताकि स्कूल कल को हमें अच्छे students के साथ इस industry को fulfill कर पाए तैंक यू सो मच अगर बच्चे कुछ आगे कर पाएंगे अगर इनको ये airline industry में आगे अगर बना है तो अग्यू सो मच वर इस शिल्दा इस इच्टुट